नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel A N K classes में। दोस्तों आज इस वीडियो में रेखाचित्र और संस्मरण, बिल्कुल दोस्तों रेखाचित्र और संस्मरण मे अंतर जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, पेपर में कई बार पूछा भी जा चुका है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में रेखाचित्र और संस्मरण को सही एवं सटीक वर्डों में अध्ययन करेंगे ताकि परीक्षा में पूरे के पूरे नंबर मिल सके। तो दोस्तों चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसे ही अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों अभी आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है रेखाचित्र और संस्मरण मे अंतर लिखिए, तो एक तरफ रेखाचित्र लिखेंगे, एक तरफ लिखेंगे संस्मरण। तो दोस्तों इसका पहला डिफरेंस देखते हैं। दोस्तों देख लीजिए इसका पहला डिफरेंस है, यानी कि फर्स्ट अंतर है, पहला अंतर है रेखा रेखाचित्र सामान्य से समान व्यक्ति का हो सकता है, यानी जो रेखाचित्र है सामान्य से समान व्यक्ति का हो सकता है। किंतु दोस्तों जो संस्मरण होता है, संस्मरण किसी विशेष व्यक्ति का ही होता है, यानी कि यह सामान्य व्यक्तियों का नहीं, किसी विशेष व्यक्तियों का होता है। तो संस्मरण किसी विशेष व्यक्तियों का होता है, पहला अंतर हो गया। दोस्तों इसी तरह दूसरा अंतर देख लीजिए। दोस्तों दूसरा अंतर है रेखाचित्र चरित्र प्रधान होता है, यानी कि जो रेखाचित्र होता है वो चरित्र प्रधान होता है, किंतु जो संस्मरण होता है संस्मरण वास्तविक या यथार्थ प्रधान होता है। तो दूसरा डिफरेंस है। दोस्तों एक बार मन से पढ़ लीजिए ताकि याद हो जाए। रेखाचित्र चरित्र प्रधान होता है, संस्मरण वास्तविक या यथार्थ प्रधान होता है। दोस्तों अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा। तीसरा डिफरेंस देख लीजिए दोस्तों। तो तीसरा डिफरेंस है रेखाचित्र का लेखक पूर्णतः तटस्थ होता है। तो इसका तीसरा डिफरेंस देख लीजिए, रेखाचित्र रे, जो रेखाचित्र होता है तो रेखाचित्र का लेखक पूर्णतः तटस्थ होता है, किंतु संस्मरण व्यक्ति परक होता है। इस तरह से आपका तीसरा कंप्लीट होता है दोस्तों, तीसरा अंतर है। एक बार फिर से देख लीजिए, रेखाचित्र का लेखक पूर्णतः तटस्थ होता है किंतु स्मरण व्यक्ति का परक होता है। तो इस तरह से तीसरा कंप्लीट हो गया। चौथा देख लीजिए दोस्तों, चौथा डिफरेंस है रेखाचित्र संकेतिक तथा व्यंजक होता है। जी हाँ दोस्तों, जो रेखाचित्र है संकेतिक तथा व्यंजक होता है। इस तरह से आपका ये चौथा डिफरेंस है। तो दोस्तों जो रेखाचित्र है उसमें हम लिखेंगे रेखाचित्र संकेतिक तथा व्यंजक होता है, किंतु संस्मरण में लिखेंगे संस्मरण अभिधामूलक होता है। इस तरह से आपका चौथा डिफरेंस हो गया। दोस्तों इनको रटने की आवश्यकता नहीं होती है, मन से पढ़ लीजिए, याद हो जाएगा। तो दोस्तों रेखाचित्र संकेतिक तथा व्यंजक होता है, स्मरण अभिधामूलक होता है। इस तरह से आपका चौथा अंतर कंप्लीट होता है। दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा। इसका पांचवा डिफरेंस देख लीजिए।
दोस्तों पांचवा डिफरेंस है रेखाचित्र सजीव होता है, यानी कि रेखाचित्र कैसा होता है, सजीव होता है, किंतु संस्मरण विवरण प्रधान होता है। इस तरह से आपका पांचवा अंतर भी कंप्लीट हो गया। दोस्तों आपसे पेपर में चार ही अंतर पूछा जाता है, लेकिन आपको पांच अच्छे से कंप्लीट कर लेना है ताकि आप पूर्ण रूप से चार अंतर लिख सकें। तो पांचवा अंतर एक बार फिर से देख लीजिए, रेखा चित्र सजीव होता है किंतु संस्मरण विवरण प्रधान होता है। इस तरह से आपका पांचवा अंतर भी कंप्लीट हो जाता है। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। चैनल में नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसे ही अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नेक्स्ट वीडियो में हम जल्दी मिलेंगे दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।